नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम himachal gk के 25 मोस्ट इंपोर्टेंट जीके के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। दोस्तों, यह सभी क्वेश्चन जो है आपके हिमाचल प्रदेश के किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम में आपसे पूछे जा सकते हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, हिमाचल प्रदेश की किस नदी में सर्वाधिक विद्युत उत्पादन क्षमता है? ऑप्शंस हैं रावी नदी, चिनाब नदी, सतलुज नदी या व्यास नदी। दोस्तों सही आंसर है ऑप्शन सी सतलुज नदी। दोस्तों हिमाचल प्रदेश की सतलुज नदी में जो है सर्वाधिक विद्युत उत्पादन क्षमता है। अगला सवाल है, चौरासी मंदिरों के समूह के लिए कौन सा स्थान प्रसिद्ध है? ऑप्शंस हैं रेणुका जी, भरमौर, डोडरा कुआर या मल्लाना। सही उत्तर है ऑप्शन बी भरमौर। दोस्तों चौरासी मंदिरों के समूह के लिए जो है चंबा का भरमौर नामक स्थान प्रसिद्ध है। अगला सवाल है, हिमाचल का ऐतिहासिक ताबो बौद्ध विहार किस घाटी में स्थित है? ऑप्शन है कुल्लू घाटी, स्पीति घाटी, बलहा घाटी या सांगला घाटी। सही उत्तर है ऑप्शन बी स्पीति घाटी। दोस्तों हिमाचल प्रदेश का ऐतिहासिक ताबो बौद्ध विहार जो है स्पीति घाटी में स्थित है। अगला सवाल है, जातक किला हिमाचल प्रदेश में कहाँ स्थित है? ऑप्शन है हमीरपुर, सिरमौर, मंडी या सोलन। सही उत्तर है ऑप्शन बी सिरमौर। दोस्तों जातक किला जो है हिमाचल प्रदेश के सिरमौर जिले के नाहन स्थान में स्थित है। अगला सवाल है, भगवान परशुराम की याद में कुल्लू में कौन सा उत्सव मनाया जाता है? ऑप्शंस हैं दशहरा, भोंडा उत्सव, डूंगरी मेला या फाग मेला। सही उत्तर है ऑप्शन बी भोंडा उत्सव। दोस्तों भगवान परशुराम की याद में जो है कुल्लू में भोंडा उत्सव मनाया जाता है। अगला सवाल है, ओलंपिक हॉकी टीम का नेतृत्व करने वाला पहला हिमाचली कौन था? ऑप्शन हैं विश्वजीत सिंह, चरणजीत सिंह, विक्रमजीत सिंह या अजीत सिंह। सही उत्तर है ऑप्शन बी चरणजीत सिंह। दोस्तों ओलंपिक हॉकी टीम का नेतृत्व करने वाला पहला हिमाचली जो है चरणजीत सिंह था। अगला सवाल है, कांगड़ा जिले में बीर बिलिंग किस बात के लिए प्रसिद्ध है? ऑप्शंस हैं हैंग ग्लाइडिंग, पहाड़ी स्थान, शिव मंदिर या सेब के लिए। सही उत्तर है ऑप्शन ए हैंग ग्लाइडिंग के लिए। दोस्तों कांगड़ा जिले में बीर बिलिंग जो है हैंग ग्लाइडिंग के लिए प्रसिद्ध माना जाता है। अगला सवाल है, हिमाचल प्रदेश सचिवालय के पुराने भवन का क्या नाम है? ऑप्शंस हैं बॉर्नस्कोट, पीटरहॉफ, एमस्टर्डम या एलर्सली।
सही उत्तर है ऑप्शन डी एलरसली। दोस्तों हिमाचल प्रदेश सचिवालय के पुराने भवन का नाम जो है एलरसली है। अगला सवाल है, महान क्रांतिकारी यशपाल किस जिले से संबंधित है? ऑप्शंस हैं मंडी, हमीरपुर, कुल्लू या बिलासपुर। सही उत्तर है ऑप्शन बी हमीरपुर। दोस्तों महान क्रांतिकारी यशपाल जो है हमीरपुर जिले से संबंध रखता है। अगला सवाल है, हिमाचल प्रदेश की पहली महिला सेना अधिकारी कौन थी? ऑप्शन है सागरिका पटियाल, सुषमा शर्मा, शालिनी अग्निहोत्री या संतोष यादव। सही उत्तर है ऑप्शन ए सागरिका पटियाल। दोस्तों हिमाचल प्रदेश की पहली सेना अधिकारी जो है सागरिका पटियाल है। अगला सवाल है, अर्जुन अवार्ड प्राप्त करने वाली प्रथम हिमाचली खिलाड़ी कौन थी? ऑप्शन है सुमन रावत, सीता गोसाई, रजनी गौतम या कांता सूद। सही उत्तर है ऑप्शन ए सुमन रावत। दोस्तों अर्जुन अवार्ड प्राप्त करने वाली प्रथम हिमाचली जो है सुमन रावत थी। अगला सवाल है, द लिटिल लहासा के रूप में कौन सा स्थान जाना जाता है? ऑप्शंस हैं केलांग, धर्मशाला, काजा या मनाली। सही उत्तर है ऑप्शन बी धर्मशाला। दोस्तों द लिटिल लहासा के रूप में जो है धर्मशाला जाना जाता है। अगला सवाल है, महाभारत के पात्र भीम के पुत्र घटोत्कच का जन्म किस जिले में हुआ था? ऑप्शन है मंडी, कुल्लू, शिमला या किन्नौर। सही उत्तर है ऑप्शन बी कुल्लू। दोस्तों महाभारत के पात्र भीम के पुत्र घटोत्कच का जन्म जो है कुल्लू जिले में हुआ था। अगला सवाल है, प्राचीन कांगड़ा के कटोच राजवंश का संस्थापक किसे माना जाता है? ऑप्शंस हैं सागरचंद, मेघचंद, पृथ्वीचंद या भूमाचंद को। सही उत्तर है ऑप्शन डी भूमाचंद को। दोस्तों प्राचीन कांगड़ा के कटोच राजवंश का संस्थापक जो है भूमाचंद को माना जाता है। अगला सवाल है, महाभारत काल में कांगड़ा राज्य का क्या नाम लिया गया है? ऑप्शन है कुलूत, कहलूरू, त्रिगर्त या धमेरी। सही उत्तर है ऑप्शन सी त्रिगर्त। दोस्तों महाभारत काल में जो है कांगड़ा राज्य का जो है त्रिगर्त नाम लिया गया है। अगला सवाल है, किन्नौर जिले का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन है काजा, रिकांगपियो, केलांग या करसोग। सही उत्तर है ऑप्शन बी रिकांगपियो। दोस्तों किन्नौर जिले का मुख्यालय जो है रिकांगपियो है। अगला सवाल है, मंडी शहर के दमदमा महल का निर्माण किसने करवाया था? ऑप्शन है सूरज सेन, अजबर सेन, बाहू सेन या जयचंद। सही उत्तर है ऑप्शन ए सूरज सेन ने। दोस्तों मंडी शहर के दमदमा महल का निर्माण जो है सूरज सेन ने करवाया था। अगला सवाल है, कौरवों और पांडवों के गुरु द्रोणाचार्य का किस स्थान से संबंध है? ऑप्शंस हैं कुल्लू, सुंदर नगर मंडी, नादौन हमीरपुर या गंगरेट ऊना।
सही उत्तर है ऑप्शन डी गंगरेट ऊना से। दोस्तों, कौरवों और पांडवों के गुरु द्रोणाचार्य का जो है गंगरेट ऊना से संबंध माना गया है। अगला सवाल है, सुकेत जीवाश्म पार्क हिमाचल के किस जिले में स्थित है? ऑप्शन है कुल्लू, मंडी, किन्नौर या सिरमौर। सही उत्तर है ऑप्शन डी सिरमौर में। दोस्तों, सुकेत जीवाश्म पार्क जो है हिमाचल प्रदेश के सिरमौर जिले में स्थित है। अगला सवाल है, महात्मा गांधी 1921 में शिमला आए और कहाँ ठहरे थे? ऑप्शन है रोथनी कैसल, ईदगाह, शांति कुटीर या पीटर हॉफ। सही उत्तर है ऑप्शन सी शांति कुटीर। दोस्तों, महात्मा गांधी जब 1921 में शिमला आए तो वह शांति कुटीर में ठहरे थे। अगला सवाल है, शिमला में आने वाले प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? ऑप्शन हैं Lord Cornwallis, Lord Mayo, Lord Amherst या लॉर्ड डलहौजी। सही उत्तर है ऑप्शन सी लॉर्ड एमहर्स्ट। दोस्तों, शिमला में आने वाले प्रथम गवर्नर जनरल जो है लॉर्ड एमहर्स्ट थे। अगला सवाल है, हिमाचल का सबसे अधिक जनसंख्या वाला शहर कौन सा है? ऑप्शन हैं सोलन, शिमला, कांगड़ा या हमीरपुर। सही उत्तर है ऑप्शन बी शिमला। दोस्तों, हिमाचल का सबसे अधिक जनसंख्या वाला शहर जो है शिमला है। अगला सवाल है, तत्ता पानी नामक गर्म पानी का चश्मा किस जिले में स्थित है? ऑप्शन हैं बिलासपुर, कुल्लू, शिमला या मंडी। सही उत्तर है ऑप्शन डी मंडी। दोस्तों, तत्ता पानी नामक गर्म पानी का चश्मा जो है मंडी जिले में स्थित है। अगला सवाल है, हिमाचल प्रदेश की सबसे लंबी नदी कौन सी है? ऑप्शन है व्यास नदी, सतलुज नदी, चिनाब नदी या रावी नदी। सही उत्तर है ऑप्शन बी सतलुज नदी। दोस्तों, हिमाचल प्रदेश की सबसे लंबी नदी जो है सतलुज नदी है। दोस्तों, इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, किन्नौर के अलावा किस जिले की सीमा जम्मू कश्मीर से लगती है? ऑप्शन हैं चंबा, कांगड़ा, लाहौल स्पीति या सिरमौर। सही उत्तर है ऑप्शन बी कांगड़ा। दोस्तों, किन्नौर के अलावा जो है कांगड़ा जिले की सीमा जो है जम्मू कश्मीर से लगती है। दोस्तों, ऐसी ही वीडियो पाने के लिए चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।